Hi guys, cinematic reactions के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Meg two the trench movie की स्टोरी के बारे में। ये सिक्वल है 2018 की the Meg movie का। इसे डायरेक्ट किया है बेन व्हिटली ने और इसमें लीड में है Jason Statham, Shuya Sophia Wu Jing, Melissanthi Mahut, Page Kennedy, Cliff Curtis जैसे स्टार्स। इसके पहले पार्ट यानी कि the Meg की स्टोरी के ऊपर हमने वीडियो बना रखी है और अगर आपने उन्हें अभी तक देखा नहीं है तो मैंने उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से उसे देख सकते हो। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। इस मूवी की शुरुआत करीबन पैंसठ मिलियन साल पहले होती है, जहां पर बहुत सारे डायनासोर शिकार कर रहे थे। तभी एक बड़ा सा डायनासोर आता है और सभी छोटे छोटे डायनासोर को खाने लगता है। इस डायनासोर को सबसे खतरनाक माना जाता है। इसे देखकर सभी छोटे छोटे डायनासोर पानी में चले जाते हैं। तभी वो डायनासोर भी उनके पीछे समंदर के अंदर जाने लगता है। यहाँ वो एक छोटे डायनासोर को पकड़ के खाने ही वाला होता है, तभी एक विशालकाय मेगलोडॉन शार्क आकर उस बड़े डायनासोर को दबोच लेती है और अपने साथ अंदर लेके चली जाती है। और इस सीन से हमें पता चलता है कि मेगलोडॉन शार्क कितनी ज़्यादा पावरफुल है। इसके बाद कहानी प्रेजेंट में आती है, जहां हम जोनस को एक्सरसाइज करते हुए देखते हैं। इसके बाद वो कपड़े पहनकर एक जगह पर लात मारता है और वो दीवार टूटकर नीचे गिर जाती है। तभी हमें पता चलता है कि जोनस एक कंटेनर में था जो एक बड़े से शिप में था और वो शिप समंदर के बीचों बीच आगे जा रही थी। यहाँ पर जोनस आगे बढ़ता है और देखता है कि कुछ लोग बहुत ही खतरनाक केमिकल्स को पानी में फेंक रहे थे और इस इलीगल एक्टिविटी का सबूत जमा करने के लिए वो इन सभी के फोटोज खींचने लगता है। लेकिन तभी वो लोग जोनस को सबूत इकट्ठा करते हुए देख लेते हैं, इसलिए वो लोग जोनस के पीछे हाथ धोकर पड़ जाते हैं। जोनस यहाँ से भागता है। एक आदमी उसके सामने आता है तो जोनस जोर से कूदकर उसे लात मारकर दूर गिरा देता है। फिर उसे रोकने के लिए एक साथ बहुत सारे लोग आ जाते हैं। तभी वो उनसे बड़ी ही बहादुरी से लड़ता है। वो किसी को मुक्का मारता है, किसी को लात मारता है और अपना पीछा छुड़ाने के लिए वो उन पर कैन भी गिरा देता है। जोनस यहाँ से भागने वाला होता है, तभी एक और आदमी उसके सामने आ जाता है। तभी जोनस उसे उठाकर नीचे फेंक देता है, लेकिन इन लोगों की तादाद ज़्यादा थी, इसीलिए जोनस आखिर में इनके हाथ लगी जाता है। अब जोनस भागते भागते एक ऐसी जगह पर आता है जहाँ पर उसके आगे बहुत सारे आदमी थे और पीछे बड़ा सा समंदर था, इसलिए वो रुककर उन लोगों से बात करता है। वो इन लोगों से कहता है कि समंदर में केमिकल फेंकने के जुर्म में मैं, मैं तुम्हें गिरफ्तार कर रहा हूँ, तुम सबको, तुम्हें, तुम्हें और तुम्हें भी। ये देखो मेरे जेब में लाइसेंस भी है। यहाँ पर वो उन सभी को अपनी उंगली दिखाकर समंदर में कूद जाता है। इन सभी को लगता है कि जोनस मर जाएगा क्योंकि समंदर की गहराई बहुत ही ज़्यादा थी।
इसलिए वो लोग जोनस को चिढ़ाने के लिए कहते हैं कि तैरो और मजे करो, क्योंकि इसके बाद तुम्हें मरना ही है। तभी यहाँ पर सही समय पर हेलीकॉप्टर में जोनस के दो दोस्त आ जाते हैं। ये दोनों जोनस को पानी में देख लेते हैं और अपने हेलीकॉप्टर को एक सेफ जगह पर लैंड करके उसे अपने हेलीकॉप्टर में ले लेते हैं। इसके बाद ये दोनों डिसाइड करते हैं कि अब से समंदर में जो भी इलीगल काम करेगा हम उसे पकड़ेंगे। जोनस काफ़ी खुश था क्योंकि उसने अपना मिशन पूरा कर लिया था। इसके बाद जोनस रात में एक पार्टी में जाता है, जहां उसकी मुलाकात चाइना की एक बड़ी रिसर्च कंपनी के डायरेक्टर से होती है, जो कि जोनस के साइंटिस्ट दोस्त का भाई था। इसके बाद स्टेज पर उस डायरेक्टर की कलीग आती है और वो उसे भी स्टेज पर बुलाती है। यहाँ ये लोग कहते हैं कि आज हमारी कंपनी को पूरे दस साल हो गए हैं, इसी खुशी में हमने ये पार्टी रखी है। जूमिंग जो डायरेक्टर है वो कहता है कि मेरी बहन और पिताजी की डेथ हो गई थी, उसके बाद मैंने अलग रास्ता चुना और ये कंपनी बनाई। मैंने बहुत सारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके नई नई चीज़ें बनाई है और सीखी है। ये सुन के सभी लोग बहुत खुश होते हैं। इसके बाद जूमिंग सभी से कहता है कि हम समंदर के अंदर खोज कर रहे हैं, उसके लिए मैंने कुछ सूट्स भी बनाए हैं जो इंसान के पावर को दस फीसदी बढ़ा देंगे। हमने उन सूट्स को टेस्ट भी किया है और उसका परिणाम हंड्रेड परसेंट आया है। और इससे भी बड़ी बात यह है कि हमने एक बड़ी सी मेगलोडॉन शार्क को पकड़ के हमारे साथ रखा है, जिससे हमने समंदर के बहुत नीचे यानी कि थर्मोक्लाइन लेयर के नीचे ढूंढा है। थर्मोक्लाइन लेयर समंदर के बीस हजार फीट नीचे है, जिसका टेम्परेचर बढ़ता रहता है। यहाँ कोई आम जानवर नहीं पाया जाता। यहाँ बहुत ही खतरनाक और पावरफुल जानवर मिलते हैं जो वहाँ के टेम्परेचर को सहन कर सके, और उनको रोकने के लिए इस लेयर की बहुत ज़रूरत है ताकि वो जानवर उस लेयर के ऊपर ना आ पाए। ये सब हमने एक मिशन के लिए किया है और उसकी रिसर्च अभी भी जारी है। हमारे इस मिशन में समंदर की हिफाजत भी शामिल है। इसके बाद जियोमिंग के साथ ही इस स्पीच को ख़त्म करती है। फिर अगले दिन सभी लोग रिसर्च सेंटर में आ जाते हैं। यहाँ जोनस जियोमिंग के साथ मिशन में जाने वाला था। ये मिशन जोनस को रिस्की लग रहा था, उसे खतरा महसूस हो रहा था, फिर भी वो मान जाता है। इसके बाद हम यहाँ पर मेइंग को भी देखते हैं जो अब बड़ी हो गई है और उसका ख्याल जोनस रखता है क्योंकि उसकी माँ मर गई है। यहाँ मेइंग जोनस को कहती है कि मैं भी मोम की तरह साइंटिस्ट बनना चाहती हूँ और आप जो रिसर्च मैग के ऊपर करने वाले हैं मैं भी उस मिशन में जाना चाहती हूँ। लेकिन जोनस उसे मना कर देता है क्योंकि वो अभी छोटी थी। ये दोनों बातें कर ही रहे होते हैं तभी इन्हें पता चलता है कि जियोमिंग मैग पर टेस्ट करने के लिए उसके सामने चला गया है और टेस्ट शुरू हो गया है। लेकिन जोनस को ये आइडिया बेकार लगता है क्योंकि उसे पता था कि मैग एक बहुत ही खतरनाक जानवर है। लेकिन जियोमिंग की सोच बिल्कुल अलग थी। उसका मानना था कि हम मैग को कंट्रोल कर सकते हैं, मैग इतनी भी खतरनाक नहीं होती। अब मिशन के अनुसार जियोमिंग के सामने मैग आ जाती है और वो इतने करीब आ जाती है कि सबको लगता है कि अब जियोमिंग नहीं बचेगा।
लेकिन ज्यूमिंग के हाथ में एक रिमोट होता है, वो उसे दो बार दबाता है और वो मैग उसके सामने से चली जाती है। अपना टेस्ट कंप्लीट करने के बाद ज्यूमिंग सबके पास आता है। वो सबसे कहता है कि मेरे टेस्ट में बेशक अभी भी बहुत चीज़ें बाकी है, लेकिन मैग भी तो एक समुद्री जानवर है ना, इसका मतलब उसे भी कंट्रोल किया जा सकता है, जैसे मैंने अभी करके दिखाया। लेकिन दोस्तों, जिस जगह पर मैग को रखा गया था वहाँ उसे एक जगह दिखाई देती है भागने की। वो उस जगह पर बार-बार वार करने लगती है क्योंकि वो जगह लोहे के रोड से बनी थी, लेकिन बार-बार टक्कर देने की वजह से मैग उस रास्ते को खोल देती है और वापस समुद्र के अंदर चली जाती है। इसके बाद सभी लोग अपने मिशन पर निकलने की तैयारी करने लगते हैं, लेकिन इनमें से किसी को भी पता नहीं था कि वो मैग भाग गई है और इनका मिशन था कि समंदर की 20,000 फीट की गहराई में जाकर वहाँ की जानकारी ले और वो जगह कैसी है, वहाँ पर हमें क्या मिल सकता है। अब जोनस और ज्यूमिंग अलग-अलग सबमरीन में बैठकर आगे निकल जाते हैं। इन सबमरीन्स में इनके साथ इनका पूरा ग्रुप भी जा रहा था और इनकी टीम में 3 लोग ऐसे थे जो इन्हें इनके मानवन से गाइड कर रहे थे, जैसे कि इन्हें जाना कहाँ पर है। लेकिन तभी इन्हें पता चलता है कि जोनस की बेटी यानी कि मेंग भी चुपके से इनके साथ सबमरीन में बैठ गई है। ये चीज़ जोनस को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती क्योंकि इस मिशन में बहुत ही ज़्यादा खतरा था। लेकिन ज्यूमिंग और बाकी के साथी जोनस को मना लेते हैं मेंग को अपने साथ लेके जाने के लिए, इसलिए जोनस उसे एक जगह पर चुपचाप बैठने को कहता है। लेकिन तभी ज्यूमिंग की नज़र उसके मैग पर पड़ती है। ये देखकर पूरी टीम सोच में पड़ जाती है कि आखिर ये मानवन से भागी कैसे। वो मैग इनके पीछे पड़ जाती है, इसलिए उससे बचने के लिए ये लोग थर्मोक्लाइन लेयर के नीचे चले जाते हैं। लेकिन वो मैग वहाँ भी इनके पीछे पीछे आ जाती है, लेकिन वो मैग इनकी सबमरीन के ऊपर अटैक करने के बजाय आगे चली जाती है। ये देखकर सभी लोग सोच में पड़ जाते हैं। उन्हें ये बात समझ नहीं आ रही थी कि आखिर ये मैग ऐसा क्यों कर रही है। ये लोग उस मैग को देख ही रहे थे, तभी इनकी नज़र एक और मैग पर जाती है जो अपने इलाके में जा रही थी। ये देखकर ज्यूमिंग कहता है कि चलो इनका पीछा करते हैं। लेकिन दोस्तों वो जगह खतरे से भरी हुई थी क्योंकि आज से पहले वो इतना गहरा कभी नहीं गए थे। लेकिन ज्यूमिंग के ऊपर तो अलग ही भूत सवार था। वो सभी से कहता है कि हमें उनके इलाके में जाना चाहिए क्योंकि हम यहाँ पर खोज करने के लिए आए हैं। तभी वो अपने ऊपर दो और मेगालोडॉन को देखते हैं, जिन्हें देखकर ये लोग दंग रह जाते हैं क्योंकि ऐसा नज़ारा इन्होंने आज से पहले कभी नहीं देखा था। तभी ज्यूमिंग को एक स्टेशन नजर आता है जहाँ पर कुछ लोग समंदर की इतनी गहराई में भी खुदाई कर रहे थे। ये देखकर जोनस और ज्यूमिंग काफी हैरान हो जाते हैं क्योंकि समंदर की इतनी गहराई में आज तक कोई नहीं आया था। इतने पैसे लगाकर ये लोग यहाँ पर आए और यहाँ पर खुदाई कर रहे हैं। ये बात इन सभी को हैरान कर देती है। ये सभी लोग इस चीज को देख ही रहे थे, तभी इनके ऊपर से मोंटेस, जो कि खुदाई करने वाले लोगों का लीडर है, वो इन्हें देख लेता है और वो अपने लोगों को रुकने को कहता है ताकि जोनस उन तक ना जा पाए। लेकिन ज्यूमिंग और जोनस धीरे-धीरे करके उस स्टेशन तक जा रहे थे, इसलिए मोंटेस वहाँ के लोगों की चिंता ना करते हुए वहाँ पर एक बड़ा सा धमाका कर देता है।
ताकि जोनस को इनके खुदाई का कोई सबूत ना मिले, इन्हें कोई सच्चाई ना पता चले, जैसे कि ये काम कौन और क्यों करा रहा है। लेकिन इस धमाके की वजह से ढेर सारे पत्थर इधर उधर फैल जाते हैं। तभी जियोमिंग और जोनस की सबमरीन के ऊपर ये पत्थर गिर जाते हैं, जिसकी वजह से इनकी सबमरीन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। इसलिए ये सभी लोग अपने अपने सबमरीन को कंट्रोल करके अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं। वहीं ऊपर मानावन में इनके तीनों दोस्त ये देखकर परेशान हो गए थे। तभी इनमें से मैक इन सभी को कहता है कि डरो मत, मैं आ रहा हूँ तुम्हें बचाने। बट जेस कहती है कि तुम यही रुको, मैं देख के आती हूँ कि कोई सबमरीन काम कर रही है या नहीं। जैसे ही जेस बाहर जाती है वो मैक को कॉल करके कहती है कि हमारी सारी सबमरीन खराब हो गई है। ये सुन के मैक जोनस को कहता है कि मैं तुम्हें बचाने के लिए नहीं आ सकता। तभी जोनस कहता है कि डरने की कोई बात नहीं है, मेरी सबमरीन के सभी लोग महफूज है, लेकिन जोमिंग की सबमरीन का पता चल नहीं रहा है और हम यहाँ पर ज़्यादा देर तक नहीं रुक सकते क्योंकि खतरा बहुत है। हमारे एक तरफ बहुत सारे मैक्स है और दूसरी तरफ वो लोग हैं जिन्होंने हमें मारने की कोशिश की है। तभी मैक जोनस को कहता है कि तुम टेंशन मत लो, हम जल्दी कुछ भी करके तुम तक मदद पहुंचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब तक तुम सभी लोग संभल के रहो। यहाँ जोनस मैक को कहता है कि हम अभी एक स्टेशन पर जा रहे हैं जो ट्रेंच को क्रॉस करता है। इसके बाद ये सभी लोग जियोमिंग की बनाए गए सूट्स को पहनकर आगे निकल जाते हैं। थोड़ी देर चलने के बाद इन्हें जियोमिंग मिलता है जो अपने सबमरीन में अकेला ही जिंदा बचा था और उसने भी सूट पहना हुआ था और अब ये लोग ट्रेंच वाले स्टेशन की तरफ बढ़ने लगते हैं। वहीं पर मोंटेस अपने बॉस को कॉल करता है और वो बॉस कोई और नहीं जियोमिंग की दोस्त ही थी। वो जियोमिंग से चुपके एक सीक्रेट मिशन पर काम कर रही थी, यानी इन सभी के पीछे उसका हाथ था। वो मोंटे से समंदर के नीचे खुदाई करवा रही थी। वो मोंटे से कहती है कि अभी भी मुझे पता चला है कि जोनस अभी भी जिंदा है और अगर ये बात सच है तो उसे जल्दी से मारो। तभी मोंटेस कहता है कि हाँ वो जिंदा है लेकिन अब नहीं रहेगा। दूसरी तरफ जोनस और उसकी टीम स्टेशन की तरफ जा रही होती है, तभी कुछ खतरनाक मछलियां उन पर हमला कर देती है। जैसे ये लोग उन्हें देखते हैं ये लोग अंधाधुंध फायरिंग करने लगते हैं, लेकिन वो मछलियां उन पर टूट पड़ती है। इस हमले में इनके कुछ साथी मारे जाते हैं। जोनस यहाँ पर उन मछलियों को पकड़कर नीचे गिरा देता है और अपने बंदूक से उन्हें मार देता है। बाकी के मेंबर्स भी इनका सामना करते हैं, लेकिन ये अपने साथियों को नहीं बचा पाते। थोड़ी देर में यहाँ पर मैग आ जाती है और उसे देखकर सभी मछलियाँ भाग जाती है। सभी लोगों को पता नहीं चलता कि वो मछलियाँ क्यों भाग गई है, लेकिन जब ये पीछे मुड़ के देखते हैं तो इनकी हालत पतली हो जाती है। अब मैग से बचने के लिए ये लोग जल्दी जल्दी भागने लगते हैं और वो मैग भी तेजी से इनके पीछे आ रही थी, लेकिन खुशकिस्मती से स्टेशन पास ही था जिसके अंदर ये लोग पहुंच जाते हैं और मैग से ये लोग बच जाते हैं। जैसे ये लोग अंदर आते हैं उन्हें कुछ मेटल्स मिलते हैं। उन्हें देखकर जोमिंग कहता है कि ये मेटल बहुत ही नायाब है और ये सिर्फ समंदर की गहराइयों में ही मिलता है और इसकी कीमत मिलियन डॉलर्स में होती है और यही वजह है जिसकी वजह से वो लोग यहाँ पर खुदाई कर रहे थे।
तभी यहाँ पर इन लोगों की बात जेस से होती है जो इन्हीं के साथ काम कर रही थी। वो इन्हें कहती है कि इस स्टेशन के ऊपर कुछ शिप्स दिखी है, लेकिन मुझे पता नहीं है कि वो लोग कौन है, इसलिए तुम लोग ऊपर जाओ और पता लगाओ कि वो कौन लोग हैं। तभी जोनस अपनी टीम को लेके आगे बढ़ता है और ये सभी लोग एक बड़े से कमरे में आ जाते हैं और उस कमरे में आते ही कोई तो उस कमरे को लॉक कर देता है। ये सभी लोग उसमें कैद हो जाते हैं। तभी बड़ी सी स्क्रीन पर जेस आती है और कहती है कि जोनस, अगर तुम मुझे देख सकते हो तो मेरी बात ध्यान से सुनो। अब इस पूरे स्टेशन पर मेरा कंट्रोल है और मैंने इस रूम को लॉक किया है। यहाँ पर हम सभी को पता चलता है कि जेस भी ज्यूमिंग के दोस्त से मिली हुई है जिसने इनके साथ गद्दारी की। जेस इन्हें कहती है कि तुम लोग बेवकूफ़ हो जो यहाँ पर आए हो, तुम ऐसी जगह पर हो जहाँ पर हम काम करते हैं जिस काम में पैसा ही पैसा है। तभी जोनस कहता है कि तुम इतना बड़ा धोखा कैसे कर सकती हो, हम सब तुम्हारे दोस्त थे, क्या तुम ये भूल गई हो? लेकिन दोस्तों जेस तो पैसों के लालच में आ गई थी, इसलिए उसने जिमिंग के पार्टनर के साथ हाथ मिला लिया था। उसे पैसों के अलावा कुछ नहीं दिख रहा था। यहाँ जेस जोनस के फ्रेंड रिगास को कहती है कि अगर तुम मेंग की जान बचाना चाहती हो तो जोनस के सीने पर बंदूक रखो। और यहाँ पर जोनस भी मेंग के लिए अपनी जान देने के लिए तैयार हो जाता है। अब रिगास जेस की बात मान लेती है और जोनस के सीने पर बंदूक तान देती है, लेकिन वो उसे नहीं मारती क्योंकि वो उसका दोस्त है। तभी यहाँ पर जियोमिंग की पार्टनर सबके सामने आती है और अपना असली चेहरा दिखाती है और सभी को सारी सच्चाई बताती है। वो कहती है कि हाँ, ये मेरा प्रोजेक्ट है जो मैं जियोमिंग से चुपके से कर रही थी, इसलिए मैंने जियोमिंग की टेक्नोलॉजी का सहारा लिया और उससे मैंने करोड़ों रुपए कमाए और मैं आगे भी तुम्हारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करूंगी और तुम्हें लूटूंगी। ये सुन के जियोमिंग को गुस्सा आ जाता है और वो स्क्रीन को फोड़ देता है। ये देखकर उसके पार्टनर को भी गुस्सा आ जाता है और वो जेस को ऑर्डर देती है कि उन सभी को मार दो। तभी जेस एक बटन दबाती है और जिस कमरे में जोनस और उसके साथी थे उसमें धीरे-धीरे करके पानी भरना स्टार्ट हो जाता है। ये देखकर सभी लोग काफी घबरा जाते हैं। तभी जियोमिंग सभी को कहता है कि अगर हम इस कमरे में से इसके बगल वाले कमरे में जाकर कंप्यूटर को मैन्युअली ऑपरेट करें तो हम इस पानी को रोक सकते हैं। इस पर जोनस कहता है कि ये काम मैं करूंगा। ये कहकर वो एक दरवाजे को खोलकर पानी में चला जाता है, लेकिन यहाँ पर पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा था कि जोनस की हालत खराब होने लगती है। वो बड़ी मुश्किल से अपनी सांस को रोक रहा था, इसलिए उसके मुंह से और नाक से खून निकलने लगता है, लेकिन फिर भी वो हिम्मत नहीं हारता और आगे बढ़ता है। वो कैसे तैसे करके उस रूम से बाहर आ जाता है और बेहोश हो जाता है। जैसे ही उसे होश आता है उसके सामने मोंटेस खड़ा था।
यहाँ मोंटेस जोनस से कहता है कि तुम तो हमेशा दूसरों का भला करते हो, लेकिन क्या हुआ, आज तो तुम हार गए ना। खैर इस बात को छोड़ो, मैं तुम्हें एक मजे की बात बताता हूँ। मैं वही हूँ जिसे तुमने 4 साल पहले एक कार्गो शिप में पकड़वा दिया था। मैं 2 सालों तक जेल में था और इन 2 सालों में मैंने बस तुम्हारे बारे में ही सोचा। क्या तुमने मुझे अभी तक पहचाना या नहीं? तभी जोनस कहता है कि नहीं, क्योंकि मैं बुरे लोगों को याद नहीं रखता हूँ। कुछ ही देर में इन दोनों के बीच फाइट शुरू हो जाती है। यहाँ मोंटेस चाकू निकालता है, लेकिन तभी जोनस उसके पैर पर लात मारता है। फिर मोंटेस फिर से चाकू लेकर जोनस पर हमला कर देता है, लेकिन फिर से जोनस उसे मारने लगता है। मोंटेस बहुत बार जोनस को मारने की कोशिश कर रहा था और जोनस उससे बच रहा था, इसलिए मोंटेस जोनस को नीचे फेंक देता है। लेकिन जोनस फिर से उठता है और लगातार बार-बार मोंटेस को घुसे और लात मारकर बेहोश कर देता है। इसके बाद जोनस जल्दी से जाकर उस कमरे के लॉक को खोल देता है, जिससे सभी लोग पानी के साथ बाहर आ जाते हैं और इन सभी लोगों की जान बाल-बाल बच जाती है। इसके बाद इन्हें एक शिप मिल जाती है और ये लोग उसमें बैठकर जाने के लिए निकलते हैं, लेकिन इनके सामने एक मुसीबत थी। इस शिप को बाहर लेके जाना खतरे से खाली नहीं था, क्योंकि शिप के सामने एक बड़ी सी मेघ थी और अगर ये लोग बाहर गए तो ये मेघ इन्हें मार देगी। ये लोग यहाँ पर बाहर जाने का प्लान बना रहे थे, तभी जिमिंग को एक आइडिया आता है। वो शिप से बाहर जाकर इस स्टेशन की सारी लाइट्स को चालू कर देता है। लाइट्स को देखकर वो मेघ उन लाइट्स पर हमला कर देती है। इसका फायदा उठाकर ये लोग उस शिप में बैठकर वहां से निकल जाते हैं और अब ये थर्मोक्लाइन लेयर से बाहर भी आ जाते हैं। तभी ये लोग देखते हैं कि उस ब्लास्ट की वजह से थर्मोक्लाइन की लेयर में एक बड़ा सा छेद हो गया है, इसलिए अब सभी को एक बहुत बड़े खतरे का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि अब इस लेयर के नीचे के सभी खतरनाक जानवर ऊपर की सतह पर आ जाएंगे। ये लोग डरे हुए थे, लेकिन फिर भी ये लोग अपनी बेस की तरफ आगे चले जाते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है कि थर्मोक्लाइन लेयर में छेद होने की वजह से उसमें से एक बड़ा सा ऑक्टोपस बाहर आ गया है और उस स्टेशन में मोंटेस था जो बच गया था और वो कैसे तैसे करके अपनी शिप में बैठकर मानावन की तरफ बढ़ जाता है। वहीं ऊपर मैक को पता चल गया था कि जिस शिप से ये लोग जोनस और उसकी टीम को बचाने वाले थे उसे जेस ने जानबूझकर खराब किया था और इन्हें यह भी पता चल गया था कि जेस सभी को मारने वाली है। इसके बाद जेस दरवाजे के बाहर अपने गुंडों को लेकर आ जाती है और इन्हें धमकाने लगती है और उन्हें बाहर आने को कहती है। तभी डीजे के पास एक प्लान था और ये लोग उस दरवाजे को खोलते ही सभी गुंडों के ऊपर पेपर स्प्रे छिड़क देते हैं और जल्दी से डीजे उन सभी गुंडों को अपने फाइटिंग स्किल से पछाड़ देता है। डीजे सभी को पछाड़ कर खुश होता है, तभी इन दोनों पर गोलीबारी शुरू हो जाती है। ये देखकर ये दोनों जल्दी से पानी में कूदकर अपनी जान बचा लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ जोनस और उसकी टीम भी अपने बेस पर आ गई थी और इन्हें पता चल गया था कि यहाँ पर गुंडों ने हमला कर दिया है। तभी यहाँ पर जोनस मेंग को रेगास के हवाले करके जूमिंग के साथ बेस के ऊपर चला जाता है। ऊपर जाते ही जूमिंग उन सभी गुंडों का ध्यान भटकाता है और जोनस सभी को बड़े ही आराम से ढेर कर देता है।
और अब यहाँ पर इन दोनों को मैक और डीजे भी मिल जाते हैं। ये लोग एक दूसरे को जिंदा देखकर काफी खुश होते हैं। तभी मैक यहाँ कहता है कि हमारा असली हीरो जोनस आ गया है। दूसरी तरफ मोंटेस ऊपर बेस पर आकर जेस से मिलता है और तभी यहाँ हमें पता चलता है कि ये दोनों कपल है। यहाँ मोंटेस जैसे कहता है कि जूमिंग और जोनस अभी भी जिंदा है और वो सभी बेस पर आ गए हैं। ये सुनकर जेस अपने गुंडों को ऑर्डर देती है और कहती है कि जल्दी से ऊपर जाओ और उन सभी को मार दो। वहीं दूसरी तरफ रेगास और मेंग देखती है कि तीन बड़ी मेगलोडॉन समंदर में है और इनकी तरफ आ रही है। उन्हें देखकर ये काफी घबरा जाते हैं। ये किसी मुसीबत से कम नहीं थी और मेगलोडॉन बड़ी ही तेजी से बेस की तरफ आ रही थी। दूसरी तरफ जेस अपने बॉस को वीडियो कॉल करती है और यहाँ वो अपनी पकड़ी हुई मैक को दिखाती है और कहती है कि ये जगह बिल्कुल महफूज है। वो यहाँ पर अपने बॉस से बात कर ही रही होती है, तभी एक मैक कांच तोड़कर उसे खा जाती है। इस वजह से उस बेस पर पानी भरने लगता है। ये देखकर मोंटेस उस बैग से बाहर आ जाता है और उसे दरवाजा लगा देता है। बेस में पानी भरने की वजह से पूरा बेस हिलने लगता है। इस वजह से जोनस अपनी टीम को लेके एक बोट के सहारे पानी में चला जाता है। अब ये लोग समंदर में आगे बढ़ रहे थे, लेकिन मेगलोडॉन से डरे हुए भी थे, इसलिए ये लोग अपने बोट के इंजन स्टार्ट नहीं करते। मोंटेस इन्हें देख लेता है और अपने गुंडों को कहता है कि जल्दी से इन्हें पकड़ो। इसलिए कुछ गुंडे बोट को लेकर पानी में उतर जाते हैं, लेकिन उन्होंने बोट के इंजन को चालू कर दिया था, इसलिए मेगलोडॉन शार्क उनके पीछे लग जाती है। ये लोग अपने बंदूक से जोनस पर निशाना भी लगा लेते हैं, लेकिन तभी एक मैग इनके बोट पर हमला कर देती है और उस बोट पर के सभी लोगों को खा जाती है। ये देखकर जोनस अपने बोट को और तेज भगाने लगता है। ये सब देखकर मोंटेस अपने बॉस को कॉल करता है और कहता है कि जोनस और जियोमिंग अभी भी जिंदा है। तभी बॉस उसे हुक्म देते हैं कि कैसे भी करके उन्हें पकड़ो और मारो, वरना हमारा भांडा फूट जाएगा। वहीं दूसरी तरफ जोनस मैक को मारने के लिए एक हथियार बनाने लगता है। जोनस एक रोड को बीच से नुकीले शेप में काटता है और उस पर बम लगा देता है। तभी जियोमिंग सभी को कहता है कि यहाँ पर पास ही में एक आइलैंड है और वहाँ पर अभी बहुत सारे लोग होंगे, हमें कुछ भी करके उन सभी लोगों को मैक से बचाना होगा। इसके बाद हमें एक आइलैंड दिखाया जाता है जिसका नाम फन आइलैंड है और उस पर बहुत सारे लोग एंजॉय कर रहे थे। यहाँ पर एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को शादी के लिए प्रपोज करता है, लेकिन बोट हिलने की वजह से उसकी अंगूठी नीचे गिर जाती है। जब वो लड़का अपनी रिंग को ढूंढने के लिए नीचे झुकता है, तभी वो उठकर देखता है तो उसकी गर्लफ्रेंड गायब हो जाती है। तभी वो बोट झटके खाने लगती है। तभी एक बड़ा सा ऑक्टोपस उस शिप को पानी में खींच लेता है और एक एक करके सभी लोगों को भी पानी में खींच लेता है। अब थोड़ी देर में जूमिंग की पार्टनर भी हेलीकॉप्टर के सहारे उस आइलैंड पर आ जाती है। इस बार उसके साथ मोंटेस भी था और मोंटेस यहाँ पर जोनस को मारने के लिए आया था। ये लोग आगे बढ़ ही रहे होते हैं, तभी यहाँ पर छोटे-छोटे डायनासोर इन पर हमला कर देते हैं। ये छोटे डायनासोर भी थर्मोक्लाइन लेयर के ये छोटे डायनासोर भी थर्मोक्लाइन लेयर के फटने की वजह से ऊपर आ गए थे। ये काफी खतरनाक थे, इसलिए मोंटेस अपने बॉस को हेलीकॉप्टर में जाने को कहता है और अपने साथियों के साथ मिलकर इन डायनासोर पर हमला कर देता है। ये लोग अपने बंदूकों से बहुत सारे डायनासोर्स को मार देते हैं, लेकिन यहाँ पर डायनासोर बहुत सारे थे और ये सभी एक एक करके बहुत सारे आदमियों को मार देते हैं। दूसरी तरफ आइलैंड पर अफरा तफरी मच जाती है। सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगते हैं। तभी थोड़ी देर में यहाँ पर जोनस की पूरी टीम आ जाती है लोगों की मदद करने। यहाँ पर मेइंग भी मदद करना चाहती थी, लेकिन जोनस उसे कहता है कि तुम उस लाइट हाउस में जाकर सभी पर नजर रखो और कोई भी मुसीबत में दिखे तो मुझे बताओ। तभी यहाँ पर तीन मेगलोडॉन आ जाती है और आते ही वो आइलैंड पर तबाही मचा देती है। वो तीनों बहुत सारे आदमियों को ऐसे ही निगल जाती है। एक मेग अपना मुंह खोलकर बहुत सारे लोगों को निगल रही थी और ये सारी चीजें जोनस देख रहा था। वहीं दूसरी तरफ जियोमिंग की पार्टनर हेलीकॉप्टर के जरिए भागने की कोशिश कर रही थी, लेकिन जब ये अपने आजू बाजू देखती है तो बहुत सारे आदमी मर गए थे और जब ये वापस हेलीकॉप्टर की तरफ आती है तो एक डायनासोर उस पर हमला कर देता है और उसे भी घसीट कर लेके चला जाता है। वहीं आइलैंड पर जोनस जियोमिंग और मैक को कहता है कि तुम यहाँ पर रुको और बाकी लोगों की मदद करो, मैं पानी के अंदर जाकर उन मैक्स को मारता हूँ। इतना कहकर जोनस अपने बोट से उन मेगलोडॉन को मारने के लिए चला जाता है। अब जोनस अपने बोट के साथ आगे बढ़ रहा था और मेगलोडॉन्स उसके पीछे पड़ी हुई थी। वहीं दूसरी तरफ मैक और जियोमिंग हेलीकॉप्टर के पास आ जाते हैं, जहाँ पर छोटे डायनासोर्स भी थे। तभी यहाँ पर जियोमिंग एक प्लान बनाता है और कुछ चीजें लेकर दूर जाके उन चीजों से आवाज करने लगता है। ये आवाज सुनकर वो डायनासोर हेलीकॉप्टर से दूर चला जाता है। इस मौके का फायदा उठाकर मैक हेलीकॉप्टर के अंदर चला जाता है। तभी जियोमिंग उस डायनासोर को अपने हथियार से मारकर हेलीकॉप्टर की तरफ भागने लगता है, लेकिन हेलीकॉप्टर में फ्यूल नहीं था, इसलिए जियोमिंग उसमें फ्यूल भरता है, लेकिन तब तक बहुत सारे डायनासोर उसके पीछे आ जाते हैं। तभी मैक एक धमाका करके उन सारे डायनासोर को मार देता है और हेलीकॉप्टर लेके चला जाता है। तभी एक बड़ा सा ऑक्टोपस आइलैंड पर हमला कर देता है और अपने बड़े-बड़े हाथों से बहुत सारे लोगों को मारते जा रहा था। ये देखकर जियोमिंग एक बम बनाता है और पानी में कूद जाता है। वहीं दूसरी तरफ जोनस की बोट बीच रास्ते में ही बंद हो जाती है और जैसी एक मैग उसे निगलने वाली होती है वो बोट चालू हो जाती है और जोनस फिर से बच जाता है। तभी तीनों मैक्स एक साथ आगे से जोनस को मारने आ जाती है। तभी जोनस उन्हें मारने के लिए बहुत मेहनत कर रहा था। तभी एक मैग उसके सामने आ जाती है। ये देखकर जोनस अपने रोड को निकालता है। वो मैग अपना बड़ा सा मुंह खोलती है जोनस को खाने के लिए, लेकिन जोनस रोड को उस मैग के मुंह पर मार देता है और रोड पर बम लगा था, इसलिए उस मैग का बड़ा सा धमाका होता है और वो मैग मर जाती है। और फिर से जोनस एक और मैग को मारने वाला होता है, तभी मोंटेस आकर उस पर गोलियां चलाने लगता है।
और इनके पीछे एक मैग भी आ रही थी। अब मोंटेस से पीछा छुड़ाने के लिए जोनस पानी के बाहर आता है। तब एक मैग उस पर हमला कर देती है, लेकिन पानी में लगी जंजीरों की वजह से वो मैग जोनस को नहीं खा पाती और वापस चली जाती है। तभी यहाँ पर मोंटेस आ जाता है और जोनस को मारने लगता है। मोंटेस किनारे पे ही खड़ा था और वो अपनी बंदूक से जोनस को मारने वाला था। तभी चालाकी से जोनस उसे लात मार देता है, जिसकी वजह से वो पानी में गिरने ही वाला था, लेकिन वो मैग वापस आ जाती है और इस बार वो मोंटेस को खा जाती है। वहीं दूसरी तरफ जियोमिंग ऑक्टोपस से लड़ रहा था। वो ऑक्टोपस उसे पकड़ लेता है और पानी के अंदर खींच लेता है। तभी जियोमिंग उसके पैर पर बम लगा देता है और उसे रोड से मारता है। इसकी वजह से वो ऑक्टोपस जियोमिंग को छोड़ देता है। बम की वजह से पानी के अंदर बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, लेकिन ऑक्टोपस को कुछ नहीं होता। वो फिर से जियोमिंग को दबोच लेता है और उसे मारने वाला होता है। तभी मेग आकर उस ऑक्टोपस पर हमला कर देती है और ये दोनों आपस में लड़ने लगते हैं। इस चीज का फायदा उठाकर जियोमिंग पानी के ऊपर आ जाता है। तभी ये देखता है कि मैग के हेलीकॉप्टर का ब्लास्ट हो गया है और ये उसे बचाने के लिए चला जाता है। तभी जोनस भी इसे देख लेता है और वो भी मैग को बचाने के लिए चला जाता है। अब यहाँ पर एक मैग भी इन तीनों को देख लेती है और इन पर हमला करने वाली होती है। तभी जोनस हेलीकॉप्टर के पंखों से आवाज करने लगता है। आवाज सुनकर मैग जोनस की तरफ बढ़ती है। जोनस अपना दिमाग लगाकर उस पंखे को खड़ा कर देता है और जैसे ही मैग उस पर हमला करती है वो उस पंखे को उसके मुंह में घुसा देता है, जिसकी वजह से वो मैग भी मर जाती है। अब सभी लोग किनारे पर आने लगते हैं। अब सभी लोग किनारे पर आने लगते हैं। तभी जियोमिंग की मैग, जिसका नाम हाइकी है, वो इन पर हमला करती है। तब सबकी जान बचाने के लिए जियोमिंग अपना डिवाइस लेकर पानी के अंदर जाता है और अपने डिवाइस से उस मैग को कंट्रोल करने लगता है। और जब जियोमिंग अपने डिवाइस का बटन दबाता है, वो मैग उसे बिना खाए चली जाती है। ये देखकर जियोमिंग को बहुत खुशी होती है और वो मैग पर हाथ भी फेरता है। इतनी बड़ी भसड़ होने के बाद इनकी मदद करने के लिए यहाँ पर कुछ हेलीकॉप्टर्स आते हैं। तभी बचे कुछ लोग एक साथ बीच पर बैठकर विस्की पीते हैं। तभी रेगस इन्हें बताती है कि हाइकी प्रेग्नेंट है और तभी मेंग इन्हें कहती है कि आज के बाद मैं तुम्हारे साथ किसी भी मिशन में नहीं आऊंगी। ये सुनकर यूमिंग और जोनस हंसने लगते हैं और सभी लोग एक साथ बैठकर हंसी मजाक करने लगते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी Meg 2 the trench movie. आशा करता हूँ कि आपको ये मूवी और हमारी वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं आप सभी से आपके अपने चैनल पर किसी और वीडियो में। Till then take care.
वहां नीचे जो कुछ भी है वो सतह पर आने की कोशिश कर रहा है।